Hello everyone, welcome back to my channel DNC के 12 दिन बाद आपने Unprotected Relation मनाया है तो आपको IPL लेने के आउशक्ता है या फिर नहीं है आज की वीडियो में यही जाने के लास्त अब जरू जोड़े रहे हैं तो देखे आपको DNC के 12 दिन हुए हैं 14 दिन हुए हैं और आपने बिना किसी प्रोटेक्शन के रिलेशन मनाया है तो बिल्कुल आपको Unverted 72 या फिर आई पिल जो इमर्जनसी पे लाती हैं वो लेने के आफशक्ता होती है क्योंकि आपको प्रेग्नेंसी लग सकती है क्योंकि आपका ओबलेशन जो है रेंडमली कभी भी हो सकता है इसा फिक्स नहीं है कि दो हपते बाद हो तीन हपते बाद हो चार हपते बाद हो आपको पता नहीं चलेगा और इन केस उस दौरान आपने Unprotected Relation मनाया होगा तो आपको प्रेग्नेंसी लग भी सकती है रिस्क मत लीचे आपको आई पिल जरू ले लेना चाहिए क्योंकि जब आपका ओबलेशन हो और स्पाम अंडे से नहीं मिल पाता उसके बाद ही आपको पीरियड आती है उसके बाद ही तरह होता है कि आपको प्रेग्नेंसी लगेगी या फिर पीरियड आएगा क्योंकि देखे जब आप अनप्रोटेक्टेड रिलेशन मनाते हैं जो इस पाम अंदर जाता है वो चार से पांस दिन तक उटरस में जिन्दा रह सकता है अगर आपका उस दिन सपोस्ट देट उस तोरान आपका ओबलेशन टाइम नहीं भी चल रहा होगा अगले चार से पांस दिन बाद भी आपका ओबलेशन हो जाता है तो उस केस में भी आपको रिस्ग रहते हैं प्रेओननानराना क्योंकि अगर उस दवरान ओबलेशन नहीं हुआ है बारे दिन में पंधर दिन में वो देट चार शे पांस दिन बाद हो जाता है आपका evolution तो यहाँ पर भी pregnancy लगने के chance आपको बन ही जाते हैं क्योंकि जो sperm है नदर गया है वो चार शे-पांस दिन तक body में जिनता रह सकता है तो तब भी आपको pregnancy लगने के risk रहते हैं अगर 4-5 दिन बाद भी आपका oblation होता है या फिर अभी आपका oblation टाइम चल रहा है तो तब तो आपको pregnancy लगने के chance होते ही होते हैं लेकिन आपको risk नहीं लेना IPF 172 आप 24 गंटे के अंदर-अंदर ले लेना है उम्मिद करते हूं वीडियो आपके लिए helpful आओगा सब्सक्राइब के इंट्रेस्टिंग और helpful वीडियो देखने के लिए हमाई चैनल को जबूर सब्सक्राइब करेए और share कीजिए, like कीजिए, comment कीजिए और कोई भी सवाल है तो नीचे comment में या फिर इंस्ट्राग्राम या फिर फेस्बूक पर भी अपने सवाल कर शकते हैं थेंक्यू, थेंस पॉर वाचिंग